तो फ्रेंड्स, आपका अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, ये Medival History का टेस्ट नंबर वन होगा। इसमें हम 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन करने वाले हैं और आपके हर एक एग्जाम के लिए जीके के प्रैक्टिस सेट में स्टार्ट कर रहा हूं, जिसमें हम भूगोल को, इतिहास को और संविधान को कवर करेंगे। डेली आपको 20 क्वेश्चन का एक प्रैक्टिस सेट मिलेगा। तो इन सभी क्वेश्चन को आपको पढ़ते हुए चलना है, क्योंकि अगर आप अपने आप से एक बार पूछ लीजिएगा कि क्या आपको पूरी तरीके से इतिहास और पूरी तरीके से पॉलिटी और भूगोल पूरी तरीके से अगर तैयार है तो फिर ये प्रैक्टिस सेट आप मत करिएगा। अगर तैयार नहीं है तो आज से ही करना स्टार्ट कर दीजिए, जिससे आपको क्वेश्चन के माध्यम से पूरी history तैयार हो जाएगी, पूरी भूगोल तैयार हो जाएगी और साथ में संविधान भी पूरा तैयार हो जाएगा। तो ये सेट नंबर वन है, इसमें 20 क्वेश्चन है। आपको कमेंट करके बताना है कि 20 में कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत पर पहला सफल मुस्लिम आक्रमण कब हुआ? पहला ऑप्शन है आपका 711 ईस्वी, 712 ईस्वी, 713 ईस्वी या फिर 714 ईस्वी। तो याद रखिएगा, जब भी आपसे पूछे भारत पर पहला सफल मुस्लिम आक्रमण कब हुआ, तो ये आपका 712 ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, भारत पर पहला सफल मुस्लिम आक्रमण किसके नेतृत्व में हुआ? चार ऑप्शन दिए गए हैं, महमूद गजनवी, मोहम्मद गौरी, मोहम्मद बिन कासिम या इल्तुतमिश। तो भारत पर पहला सफल मुस्लिम आक्रमण नेतृत्व में जिसके हुआ था उसका नाम था मोहम्मद बिन कासिम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अरबों द्वारा भारत विजय का कारण क्या था? देश में किसी सर्वोच्च शक्ति का अभाव, सिंध शासक दाहिर की अदूरदर्शिता, मुसलमान नेतृत्व का कुशल होना या फिर सारे के सारे उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या बनेगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी, सभी कारण यहाँ पे थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरब आक्रमणकारी मोहम्मद बिन कासिम के समय सिंध का राजा कौन था? यशोवर्मन, दाहिर, चाच या फिर अर्जुन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, दाहिर इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, मोहम्मद बिन कासिम ने सर्वप्रथम सिंध के किस क्षेत्र को जीता? देवल, सेहबन, रावर या फिर आरोर। तो याद रखिएगा, मोहम्मद बिन कासिम ने सर्वप्रथम सिंध के देवल क्षेत्र को जीता। किस क्षेत्र को जीता? देवल क्षेत्र को जीता। अगला प्रश्न है, किस अभियान के दौरान उस क्षेत्र को जीतकर मोहम्मद बिन कासिम ने राजा दाहिर की दूसरी विधवा पत्नी लाट देवी और दाहिर की दो पुत्रियों सूर्या देवी और परमल देवी को बंदी बनाकर दमिश्क में खलीफा के पास भेजा, जो अंत में उसकी मृत्यु का कारण बना? पहला ऑप्शन है आरोर, दूसरा ऑप्शन है ब्राह्मणाबाद, तीसरा है रावर और चौथा है देवल।
तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या बनेगा आपका? इसका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, ब्राह्मणाबाद इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, पंचतंत्र का अरबी अनुवाद किस नाम से किया गया? पहला है ब्रह्म सिद्धांत, दूसरा है खंडन खंड खाद्य, तीसरा है कालिला व दिमना, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो आपको याद रखना है पंचतंत्र का अरबी अनुवाद जो किया गया वो कालिला व दिमना नाम से किया गया। Option number C is right answer. अगला प्रश्न है, अरबों ने सिंध में किन दो का प्रचलन प्रारंभ किया? बकरी पालन और आलू उत्पादन, गाय पालन और मशरूम उत्पादन, भैंस पालन और बादाम उत्पादन, ऊँट पालन और खजूर उत्पादन। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर डी, ऊँट पालन और खजूर उत्पादन। क्वेश्चन नंबर नाइन ध्यान से देखिए, भारत पर सर्वप्रथम किस मुस्लिम, भारत पर सर्वप्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी थे? जिन आक्रमण का, जो आक्रमणकारी थे वो कौन थे? गजनी के थे, गौर के थे, अरब के थे या फिर उपयुक्त में से किसी के भी नहीं थे। तो याद रखिएगा, भारत पर सर्वप्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी जो थे वो अरब के थे। ऑप्शन नंबर यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, भारत पर पहला मुस्लिम आक्रमण किस वर्ष हुआ? छह सौ सैंतालीस ईस्वी में हुआ, एक हज़ार तेरह ईस्वी में हुआ, सात सौ ग्यारह ईस्वी में हुआ या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे देखो कह रहा है भारत पर पहला मुस्लिम आक्रमण, सफल आपसे नहीं पूछा है, पहला मुस्लिम आक्रमण। तो पहला मुस्लिम आक्रमण जो हुआ था वो 711 ईस्वी में, पहले दो आक्रमण हुए थे जो असफल हो गए थे, उसके बाद 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में सफल मुस्लिम आक्रमण हुआ था। तो 711 ईस्वी में याद रखिएगा उबैदुल्लाह के नेतृत्व में। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम किस आक्रमणकारी ने जजिया कर वसूला? बाबर ने, मोहम्मद बिन कासिम ने, मोहम्मद गौरी ने या फिर महमूद गजनवी ने? तो भारत में सर्वप्रथम किस मुस्लिम आक्रमणकारी ने जजिया कर वसूला? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बनेगा? Option number B, Mohammad bin Qasim ने ही भारत में सर्वप्रथम मुस्लिम जजिया कर वसूला था। अगला प्रश्न है, मोहम्मद बिन कासिम जो अरब आक्रमणकारी था के बाद भारत पर प्रथम तुर्क आक्रमणकारी कौन था? सुबक्तगीन, अलप्तगीन, बख्तियार खिलजी या इनमें से कोई नहीं। तो आपको याद रखना है मोहम्मद बिन कासिम जो एक अरब आक्रमणकारी था, उसके बाद भारत पर पहला तुर्क आक्रमणकारी जो था जिसने आक्रमण किया था वो सुबक्तगीन था, महमूद गजनवी का पिता। Option number A. अगला प्रश्न क्या है, तुर्कों के, तुर्कों ने सर्वप्रथम किस भारतीय शासक को पराजित किया? दाऊद को, राजा हरदत्त को, जयपाल को या भीम प्रथम को? तो आपको याद रखना है तुर्कों ने सर्वप्रथम जयपाल भारतीय शासक को पराजित किया था। Option number C correct answer यहाँ पे आपका बन जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, महमूद गजनवी ने भारत पर 1000 ईस्वी से लेकर 1027 ईस्वी तक कुल 17 बार आक्रमण किया। उसके इतने अधिक आक्रमणों का उद्देश्य क्या था? साम्राज्य की स्थापना करना, धन लूटना, अपने पिता की मृत्यु का बदला लेना या फिर हिंदू शाही शासक जयपाल की सहायता करना। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या बनेगा आपका? करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, धन लूटना उसका क्या था? उद्देश्य था। अगला प्रश्न था 1025 से 1026 ईस्वी में गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? जयपाल, राजा आनंद, महाराजा भोज या फिर भीम प्रथम। तो आपको याद रखना है इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, भीम प्रथम। क्वेश्चन नंबर सोलह, एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में महमूद गजनवी का अंतिम अभियान किस पर था? कालिंजर पर, गुजरात पर, सिंध पर या जाटों पर? तो एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में महमूद गजनवी का जो अंतिम अभियान था वो जाटों के विरुद्ध था। जब ये सोमनाथ मंदिर को लूट कर जा रहा था तो इन लोगों ने इसको क्षति पहुंचाई थी सिंध में, तो इसीलिए इसका अंतिम अभियान इन्हीं पर था। तो option number T. Question number सत्रह है, फिरदौसी की रचना का नाम क्या है? शाहनामा, किताब उल हिंद, हुमायूंनामा या इनमें से कोई नहीं। तो आपको याद रखना है फिरदौसी की रचना का नाम था Shahnama. Option number A right answer बनेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सबसे प्रसिद्ध चाहमान शासक कौन था? पृथ्वीराज तृतीय, विग्रहराज द्वितीय, पृथ्वीराज प्रथम या फिर वासुदेव। तो आपको याद रखना है सबसे प्रसिद्ध चाहमान शासक पृथ्वीराज तृतीय, जिसकी मोहम्मद गौरी से लड़ाई हुई थी, तराइन का युद्ध हुआ था, उन्हीं के बारे में बात करी जा रही है। ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन के दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज को किसने हराया? बाबर ने हराया था, इल्तुतमिश ने हराया था, मोहम्मद गौरी ने हराया था या बलबन ने हराया था? तो तराइन के दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गौरी ने पराजित किया था। Option number C right answer बन जाएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद गौरी ने ग्यारह सौ इक्यानवे में तबर हिंडा या भटिंडा पर हमला किया, जो के लिए एक रणनीतिक बिंदु था। किसके लिए? महाराणा प्रताप के लिए, हेमचंद के लिए, पृथ्वीराज चौहान के लिए, फिर राणा कुंभा के लिए। तो इसको याद रखना, किसके लिए रणनीतिक बिंदु था? ये था Prithviraj Chauhan. Option number C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये आपके Medival History के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। इसी तरीके से हम जीके को कवर करेंगे आपके लिए, जीके को पूरी तरीके से Medival History, आपकी मॉडर्न history, एंशिएंट history भी कवर करेंगे, साथ में जो जियोग्राफी है आपको पूरी तरीके से यहाँ पे कराएंगे और बाकी आपको पॉलिटी भी। तो धीरे धीरे इस सीरीज़ को मैं कंटिन्यू रखूँगा, केवल बीस ही क्वेश्चन डेली लूँगा। पूरे दिन में कई सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चंस आपको अपने चैनल पर मिलेंगे, उनको पढ़ते हुए चलिए, इधर उधर के चक्कर में ज़्यादा मत पढ़िए, ठीक है। समय कम है, कभी भी कोई भी वैकेंसी आपकी आ सकती है और आपको अपनी तैयारी पूरी रखनी है।
जब आपका वैकेंसी आ जाए तभी आपको तैयारी नहीं करनी है, पहले से ही अपनी सारी तैयारी रखनी है। तो जितने भी सब्जेक्ट आपके हैं जो आपको पढ़ने हैं उन सभी को अच्छे से आपको कवर करते हुए चलना है। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, मैं एक एक क्वेश्चन ऐसा लूँगा कि आपका टॉपिक भी कवर हो जाए। तो आज के लिए इतना ही रखता हूँ। वीडियो पसंद हो लाइक शेयर करिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।